आज की मुख्य खबर अतिक अहमेद किल्ड, माफिया अतिक अहमद और उसके भाई अश्रफ की पुलीस सुरक्षा के बीच हत्या कर दी गई है. अतिक अहमद पर तीन लोगों ने हमला किया. पुलीस ने तीनों को गिरफतार कर लिया है. अतिक अहमद और उसके भाई और उनके सिर में जाकर लगती है। हत्यारे मीडिया कर्मी बनकर आये थे। पुलीस ने बताया कि तीनों से लगातार पूछताच की जा रही है। इसके बाद मुख्यमंत्री ने तीन सदसिय न्याईक जाच आयोग के गठन के निर्देश दिये। साथ ही पूरे यूपी में धारा 144 लागू करने का फैसला लिया गया। सीएम ने लोगों से शांती बनाए रखने और अफवाहों पर ध्यान नहीं देने की अपील की रेगुलर नई वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे। डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट और वाइरल की लिंक दी हुई है उन्हें जरूर देखे। कर दो